हाई गाईज एट्स मीनासर खांचान और आज जो कि आप लोग देख सकते हैं मैं आप लोगों को नारेल जो है यह में काने वाला हो और काटने वे वाला हो ना तो आप लोगों को बताऊंगा कि नारेल आप लोग ज़रूर जो है वो काया करें देखते कि इसमें से कितने पान तो अब हम देखते हैं, यह देखिए कि पानी तो निकल गई कापी ज्यादा, मैंने तो ऐसे नारेल भी काई है कि उसमें से एक बून तक नहीं होता पानी है, यह देखिए कि नारेल की पानी आप लोग ज़रूर पिया करें माशाला है कापी अच्छा टेसता है, अब हम नारेल जब आप लोग किसे तरह कैटे तो पिर इसको आ प्लोग चोड़ेशे हिस्सों में इसको काट ले इस तरह मैं काट रहा हू ना ओसे मैं तो ऐसे ज्यादा रिंग के शकल में काट आप इसको और इसको आप आपने पिर डार जो है ना फ्रीजर में आप लोग ने इसको रखना है ताकि वहाँ पर यह प्रेश पे रहेगा ताजा भी रहेगा और जब अपका दिल चाहेगा तो आप लोग इसको का सकते हैं अदर्वाइस मैंने इस तरह पहले इसे पाले निकाल कर जो है पिर मैंने ऐसे ही रखा था इसके बाद यह बिल्कुल जो है वो हरा हो गया था तो नारेल को हमेशा आप लोगों ने इस तरह काटना है इस तरह मेल काट रहा हो ना और इसको आप लोगों ने पिर रखना है प्रीच या प्रीज़र में यह देके यह इसी तरह रिंग रिंग शेप में आप लोग काट लें यह देके मैंने काट लिया और पिर आप लोग इसको नारेल काने से एल तो यह होता है कि स्कीन अच्छा हो जाता है और और इंसल में रोजमारा की जिन्दे के में वैसे हम बहुत सारे काम काच करते हैं तो तकावड नहीं है बदन की वो बितको खतम हो जाता है तो अब लोग भी नारेल काया करें और मुझे फीडबेक जरूर बताया करें बवाया ओ यह दबन